नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार तक और आपके साथ मैं होरचा शुर्मा बिहार में नई सरकार का गठन हो चुका है और नितीश कुमार एक बार फिर से सुर्खियों में है आपको याद होगा कि स्टूट से पहले नितीश कुमार ने कारिक्रम में परिवारवाद पर बयान दिया नितीश ने वो बाते सहे तो कही थी आज आपको बताते हैं नितीश कुमार के बेटे निशानत की कहानी लेकक उदैकांत अपनी किताब नितीश कुमार तरंग दोस्तों की नजर से में लिखते हैं कि जब नितीश पटना आये थे तो विजय चौधरी की मदद से उनकी पतनी मंजु का तबादला बोरिंग रोड इस्थित जेडी बाली का उच्छ विद्याले में हो गया नितीश कुमार खुद अपनी पतनी मंजु को छोड़ने स्कूल जाया करते थे और उनकी साध्य और सौमे वेवहार के चलते करीब डेड़ माह तक किसी को पता नहीं लगा कि वो विधायक है और मंजु किसी विधायक की पतनी पतना आने की बाद नितीश के घर हमेशा मिलने वालों का ताता लगा रहता कई बार तो हालात ये हो चुके थे कि नितीश को अपने घर में बाहर से ताला लगवाना पड़ता इसी दौर में पारिवारिक मित्र की सलापर उन्होंने अपने बेटे निशान्त का एड्मिशन सेंट केरियन्स स्कूल में करवा दिया उस समय निशान्त दूसरी कक्षा में पढ़ाई करते थे और इसके साथ ही उद्यकांत आगे लिखते है निशान्त बहुत सीधे सभाव के थे और स्कूल के सबसे शरीफ बच्चों में से उनकी गिनती होती थी एक दिन किसी शिक्षक ने निशान्त की छड़ी से पिटाई कर दी चोट इतनी गहरी थी कि उसके माते पर गूमट निकल आया था बुखार भी हो गया था निशान्त गुमार को जब अपने बेटे की पिटाई की खबर मिली तो गुस्से से आग भबूला हो गये हलांकि उन्होंने अपने करीबी लोगों से बहुत ही सब भभाषा में इसकी चर्चा की और जब तक उनके दोस स्कूल के प्रिंसिपल से इसकी शिकायत करते तब तक नितीश और उन्होंने निशान्त का नाम उस स्कूल से कटवा दिया कलेजे पर पथर रख कर मसूरी के गैर अंग्रेजी स्कूल में यानि मानवभारती में आडमिशन करा दिया निशान्त कहते हैं कि पापा के दोस्तों सर्यूराय अंकल और अर्विंद अंकल की सलाव पर मसूरी इस्तित्मानो भारती नाम के नए स्कूल में मेरा एडमिशन करा दिया गया और वहां मुझे हॉस्टल दिलाए गया मेरे कमरे से हॉस्टल का बातरों बहुत ही दूर था और वहां जाने में मुझे बहुत डर लगता था मेरे ममी पापा ने मुझे धेर सारे खिलोने दिलवाय थे स्कूल की एक टीचर ने मुझे सारे खिलोने छीन लिये और अपने बेटे को गिफ्ट कर दिया मैं बहुत दुखी हुआ लेकिन किसी से कुछ नहीं कहे पाया इन सब के बावजूद मैं भरसक मन लगा कर पढ़ाई करने की कोशिश करता रहा लेकिन वहाँ मेरी तब्यत अकसर खराब होने लगी कुछ दिनों बाद ममी पापा ने मुझे पटना वापस बुला लिया इस बार केंद्र विद्याले में आडमिशन करा दिया निशान अपने बच्पन को याद करते हैं कि एक बार को छोड़कर पिता जी ने मुझे ना तो कभी जोर से डाटा और ना ही पीटा घटना तब की है जब मैं स्कूल में था उन दिन स्कूल में जल्दी छुटी हो जाया करती थी और मैं जब घर लोटता तब तक मां घर नहीं लोट पाती थी कभी कभार मैं नीचे जाकर अशोक चौदरी को उन्होंने अंकल कहा उनके पास जाकर रहता था एक दिन मा घर में नहीं थी और मैं स्कूल से आकर खेलने में बिजी हो गया पापा ने कई बार होमवर्ग करने को कहा पर मैंने अंसुना कर दिया और बाद में जित करने लगा इसके बाद उन्हें बहुत गुसा आया अपने दोनों हाथों से मेरी बाह को पकड़ कर मुझे उठा लिया और छट से नीचे छट जे पर लटखा दिया मैंने अपने पापा को इतना गुसा करते कभी नहीं देखा था इससे अच्छा होता कि वो मेरी पिटाई कर देते बाद में उन्हें भी अपने गलती का एहसास हुआ था और मुझे भी अपनी गलती समझ में आई थी इसके बाद मुझे बनाने के लिए पापा मेरे लिए क्रिकेट किट लेकर आये थे ये तमाम बाते निशांत ने कई है और ये तमाम बातों का जिक्र उद्यकान जी के किताब में मौझूद है ऐसी तमाम निशान से जोड़ी और नितीश कुमार की परिवार से जोड़ी कहानियों को सुनने के लिए आप हमें देखते रहें और वहार तक पे बने रहें हमारे साथ